Hi everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे spirit animal होते कौन हैं और इनसे हम कैसे हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि जिस तरीके से हमारे स्पिरिट गाइड हो गए, आर्च एंजल्स हो गए, हमें हर स्टेज में हेल्प करते हैं, गाइड करते हैं, उसी तरीके से जो ये spirit animal होते हैं वो भी हमें हर स्टेज में गाइड करते हैं। बट कहीं ना कहीं हम इन सारी चीज़ों को बहुत ज़्यादा इग्नोर करते हैं, क्योंकि ये एनिमल्स की लैंग्वेज को समझना बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होता है कि वो हमसे क्या बोल रहे हैं, क्या मैसेज दे रहे हैं। पहले तो आपको ये जानना ज़रूरी होता है कि आपके spirit animal है कौन। ये मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी कि अगर आपको कोई एनिमल दिख रहा है बार बार, ड्रीम में हो गया, वीडियो में हो गया या फिर कहीं पर भी आपके आसपास, तो उसका मीनिंग क्या होता है। लेकिन आज हम सिर्फ इतना जानना चाहेंगे कि Aapke Spirit Animal Kaun Hai Or Inse Kaise Connect Kare, अगर आपको फिर भी नहीं पता चल रहा है तो। तो सबसे पहला, सबसे पहले एक टिप्स है कि आपको डेली बाहर थोड़ा टाइम स्पेंड करना ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप बाहर नहीं निकलोगे आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके spirit animal है कौन। तो थोड़ा टाइम के लिए आप नेचर में जाओ और थोड़ा कोशिश करो कि अगर आपके आसपास कोई एनिमल आ रहा है, कोई बर्ड आ रहा है, तो उसको थोड़ा ध्यान से देखो, उसका हाव भाव देखो। क्योंकि नॉर्मली क्या होता है, जो भी कोई एनिमल हो गया या फिर बर्ड हो गई तो वो इंसानों से बहुत ज़्यादा डरते हैं, तो वो भागते हैं। बट अगर कहीं ना कहीं वो आपके spirit animal हुए तो वो आपके पास आएंगे, या फिर कोई बटरफ्लाई है तो वो भी आपको आके टच करेगी। कोई ना कोई हो सकता है, कोई बर्ड हो गई, कुछ ना कुछ इशारा आपको देंगे, कुछ साइन देंगे जिससे आपको लगेगा नहीं कुछ तो चेंजेस है इस बर्ड में या फिर एनिमल में। तो आप इस तरीके से जान सकते हो कि अगर आपको वो डेली दिख रहे हैं, अगर आप बाहर जा रहे हो, कहीं पर भी आप जा रहे हो, तो वो आपको दिखेंगे ही दिखेंगे। आ, मेरे साथ तो ये चीज़ होती ही है। आ, कुछ जो बर्ड होती है, अगर मैं रात में बारह बजे एक बजे भी अगर मैं अपने घर के बाहर जा रही हूँ तो वो बर्ड मुझे दिखती ही दिखती है, कितनी भी रात हो। इवन कभी-कभी तो वो मेरे घर में, मेरे रूम में भी आके बैठ जाती है। मेरे साथ कई बार ये चीज़ हो चुकी है। और अगर मैं कुछ हाँ, प्रॉब्लम में हूँ या फिर किसी चीज़ में कंफ्यूज हूँ तब भी ये मुझे बर्ड दिख जाती है। पहले मैं ये चीज़ों को इग्नोर करती थी, बट कहीं ना कहीं जब मुझे ये आ, हर टाइम दिखती रही बर्ड, तो फिर मुझे लगा कि नहीं, ये मेरी spirit animal है। तो इस तरीके से आप भी जान सकते हैं कि आपकी ये spirit animal है। कहीं पर भी आप जा रहे हो तो ये spirit animal आपको या फिर बर्ड आपको ज़रूर दिखेंगे। इस तरीके से आप जान सकते हो। बट आपको थोड़ा देखना ज़रूरी है कि उनका हाव भाव कैसा है।
सेकंड, आपको क्या करना है, हाँ, आप जर्नल लिख सकते हो। क्या लिखना है आपको, जैसे आप सुबह से शाम तक आपको एक एनिमल हो गया या बर्ड हो गई, आपको बहुत बार दिख रहा है, आपको वीडियो में दिख रहा है या किसी पिक्चर में दिख रहा है, आप meditation कर रहे हो तो दिख रहा है, ड्रीम में दिख रहा है, या फिर किसी से सुनाई भी पड़ रहा है, मूवी देख रहे हो तो दिख रहा है, बाहर जा रहे हो तो दिख रहा है, तो वो आपके spirit animal है। ये भी आप जान सकते हो। आपको डेली लिखना है उस चीज़ को कि आज मुझे ये एनिमल दिखा, ये बर्ड दिखी, बट कहीं ना कहीं कुछ एनिमल या बर्ड आपको डेली दिख रहे हैं बहुत ज़्यादा अमाउंट में, तो फिर वो आपके spirit animal ज़रूर होंगे। इस तरीके से भी आप जान सकते हो। और नेक्स्ट पॉइंट है कि आप meditation में पूछ सकते हो आर्कएंजल से, यूनिवर्स से कि प्लीज़ मुझे गाइड करिए, बताइए कि मेरे spirit animal कौन है, आ, मुझे जानना ज़रूरी है ताकि मैं उनसे हेल्प ले सकूं। आप इस तरीके से बोल के आ, आप जान सकते हो, आपको ज़रूर आंसर मिलेगा। आप एक दो दिन के लिए वेट करिए, आपको ड्रीम में भी दिख सकता है। अगर आपने आंसर पूछा है यूनिवर्स से, आर्कएंजल से, तो ये आपको ड्रीम में भी दिख सकता है। meditation कर रहे हो तो अचानक से उसकी आवाज़ आ जा आवाज़ आ जाना, या फिर कोई भी हो गया, बर्ड हो गया, कोई एनिमल हो गया, कहीं ना कहीं आप बैठे हो तो सडन से कुछ आवाज़ आ जानी, तो वो भी आपके spirit animal होते हैं। हर एक इंसान को नौ spirit animal दिए गए हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपका लायन अगर spirit animal है तो कोई बर्ड नहीं हो सकती, ऐसा ज़रूरी नहीं है। बहुत सारे spirit animal भी होते हैं जो हमें हर स्टेज पे गाइड करते हैं कि अभी ये एनिमल अगर हमें दिख रहा है तो हमें क्या करना चाहिए या हम किस स्टेज पे जा रहे हैं। लेकिन ये सब मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी कि इसका मतलब क्या होता है। तो ये कुछ छोटे छोटे पॉइंट थे कि आप इस तरीके से जान सकते हो कि आपके spirit animal है कौन। आप जब सोते हो, अगर फिर भी आपको पता नहीं चल रहा है तो आप सोते वक्त भी यूनिवर्स से, आर्कएंजल से प्रेयर कर सकते हो कि मुझे जानना है कि मेरे spirit animal है कौन। तो आपको ड्रीम में भी दिख सकते हैं। लेकिन आपको ये भी प्रेयर करनी है आर्कएंजल माइकल से कि मुझे जो ड्रीम दिख रहा है वो भी मुझे याद रहे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम ड्रीम तो देख, देखते हैं बट वो हम भूल जाते हैं। तो ये भी आपको प्रेयर करके सोना है कि मैं जो ड्रीम देखूंगी मुझे याद रहे। तो इस तरीके से आप देख सकते हो, बहुत सारे पिक्चर्स में हो गया, वीडियो में हो गया, कोई एक एनिमल बर्ड आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है या फिर आपको मन करेगा कि मुझे इस एनिमल के बारे में जानना है, तो अगर उसको गूगल करो, यूट्यूब में देखो, तो कहीं ना कहीं आप उससे कनेक्ट कर पाओगे, खुद से मतलब कनेक्ट कर पाओगे कि नहीं मतलब मैं ऐसी हूँ, मतलब आप खुद से फील होगा कि नहीं कुछ ना कुछ कनेक्शन है, तो वो कहीं ना कहीं आपके spirit animal है। तो ये कुछ टिप्स थे जिससे आप जान सकते हो कि आपके spirit animal कौन है, उनसे कैसे गाइडेंस ले सकते हैं। किसी भी सिचुएशन में अगर हो आप फंसे हो तो क्या फील कर रहे हो उस वक्त, अगर ये spirit animal आपको दिख रहे हैं तो क्या आपको फील हो रहा है, पॉजिटिव लग रहा है, निगेटिव लग रहा है, तो ये खुद आपको फील होने लगेगा। जैसे जैसे आप इनसे कनेक्ट करोगे आपको आंसर मिलने लगेगा। आप जब एक बार, जैसे होता है ना कि हम आर्चेंजल्स हमारे आसपास रहते हैं, बट हम इनसे जब तक बोलेंगे नहीं हेल्प के लिए तो ये हमारी हेल्प नहीं करने वाले। सेम जो हमारे spirit animal भी होते हैं, बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है इनकी एनर्जी, तो जब तक हम इनसे हेल्प नहीं लेंगे किसी भी चीज़ के लिए, ये हमारी हेल्प नहीं करेंगे। तो आप इनसे हर स्टेज पे हर चीज़ के लिए आप इनसे हेल्प ले सकते हो, ये ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप जानो कि आपके spirit animal है कौन। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.